नमस्कार, आज का यह वीडियो हमारे कुछ शिक्षक साथियों के अनुरोध पर बनाया जा रहा है। आज जो प्राथमिक शिक्षक विद्यालय में पढ़ाते हैं और इस कोरोना की घड़ी में वो सीधे छात्रों के संपर्क में नहीं आ पा रहे हैं और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए वो बच्चों का क्लास ले रहे हैं, उन्हें काफ़ी परेशानी हो रही है बच्चों को समझाने में। तो हम आज एक विशेष ऐप के बारे में बताएँगे जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हुए स्क्रीन शेयरिंग के ज़रिए हम उस एक ऐप में पहुँचेंगे और उस ऐप के माध्यम से हम बच्चों को आसानी से गणित के सवालों का हल करके दिखा सकते हैं या हम हिंदी भी उससे पढ़ा सकते हैं, हिंदी के शब्द भी उस पर लिख कर बच्चों को बता सकते हैं या अंग्रेजी के शब्द उस पर लिख कर बता सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है जिसका नाम है व्हाइट बोर्ड, जो गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। तो हमने हमें पहले गूगल प्ले स्टोर पर चलकर उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। तो चलते हैं हम पहले गूगल प्ले स्टोर। तो हम लोग गूगल प्ले स्टोर पर आ चुके हैं और यहाँ पर ऊपर सर्च करेंगे वाइट बोर्ड फॉर टीचिंग। हम लोग वाइट बोर्ड पर टीचिंग लिख के सर्च करते ही हमारे पास बहुत सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं, जिसमें से ये नीचे जो है उस इस एप्लीकेशन को हम लोग सिलेक्ट करते हैं और इसको इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं। ये बहुत छोटा सा एप्लीकेशन है और बहुत जल्द यह इंस्टॉल हो जाता है। तो हम देख पा रहे हैं कि ये इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग इस पर ओपन पर क्लिक करते हैं और यह हमारे उपयोग के लिए तैयार है। तो इस पर हम लोग बच्चों को दिखा सकते हैं, जोड़ के कुछ सवाल करके हम दिखा रहे हैं, जैसे पंद्रह जोड़ पच्चीस बराबर चालीस। इसी तरह से तीस घटाओ बारह बराबर अठारह। तो इस प्रकार से हम बच्चों को गणित के सवाल को हल करके दिखा सकते हैं। और इस पर इसको मिटाने के लिए किसी डस्टर की आवश्यकता नहीं है और इसको बड़ा करके दिखाने के लिए हमें केवल इस पर एक क्लिक करना है और इसको हम बड़ा करके भी दिखा सकते हैं। और इसे मिटाने के लिए बस इस पर एक क्लिक करना है और मिट जाता है। तो इस प्रकार हम लोग इसका उपयोग कर सकते हैं। और यहाँ एक सेव का बटन है, यहाँ पर क्लिक करके हम इसको सेव पर भी क्लिक कर सकते हैं या इसको सेव करके रख सकते हैं, जो कि हम बच्चों को बता रहे हैं। इसमें कलम का कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। अभी हम ब्लू से लिख कर दिखा रहे हैं, ब्लू से भी आप लिख सकते हैं। और इस पर हम चित्रांकन भी करके बच्चों को दिखा सकते हैं, तो ये भी आप, आप कर सकते हैं। हिंदी के शब्द को भी आप बच्चों को समझा सकते हैं, अंग्रेजी के शब्द भी आप इसमें लिखकर अंग्रेजी के शब्द भी हम इसमें सिखा सकते हैं। तो यह बहुत ही उपयोगी है। इस प्रकार इसमें और भी कलम दिए हुए हैं, उसका उपयोग आप कर सकते हैं। यदि हमारे इस वीडियो को आपको अच्छा लगा हो और इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद साथियों।